Hello friends, welcome back to my YouTube channel. My name is Mohammad Abid, M Tech structure. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं staad pro के कुछ शॉर्टकट्स के बारे में। शॉर्टकट्स, कीबोर्ड शॉर्टकट्स, यानी कि जो कीबोर्ड के शॉर्टकट्स होते हैं staad pro के काम को फास्ट करने के लिए, जो आप लोगों को नहीं पता होते हैं, उन पर मैं आज वीडियो लेकर आया हूँ, जो कि किसी भी structural engineer को पता होने बहुत ज़रूरी हैं। उनसे हमारा वर्क काफ़ी फास्ट हो जाता है, हम तेज़ी से काम कर सकते हैं और उसको अच्छे से अपने मॉडल को एनालिसिस और डिज़ाइन कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। डेस्कटॉप पे आप देख रहे हो ये एक स्ट्रक्चर है और मैं इसी स्ट्रक्चर को लेके रेफरेंस लेकर मैं आपको बताना स्टार्ट करता हूँ। शिफ्ट ई मैं प्रेस करूँगा तो मेरे बीम के स्टार्ट और एंड पॉइंट जो हैं वो शो हो जाएंगे। ग्रीन कलर से मेरा स्टार्ट पॉइंट है और ब्लू कलर मेरा एंड पॉइंट है। तो किसी भी बीम और कॉलम का आप स्टार्ट और एंड पॉइंट शो करना चाह रहे हैं, देखना चाहते हैं, तो आप शिफ्ट ई प्रेस करके उसे देख सकते हैं, कॉलम और बीम बोथ, और शिफ्ट ई से ही ये हाइड होगा। इसी तरह शिफ्ट ई के बाद मेरा सेकंड है, अगर आपने अपने स्ट्रक्चर को रिलीज़ किए हुए हैं कुछ मेंबर्स स्ट्रक्चर में, आ, तो वो एक बार हम देख लेते हैं। यहाँ से मैं रिलीज़ कर लेता हूँ, यहाँ पर फ़िलहाल कोई रिलीज़ नहीं था, रिलीज़ को मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, तो मैं यहाँ पर इसको रिलीज़ कर लेता हूँ। ये मैंने रिलीज़ किया, आपने देखा, ठीक है। अब रिलीज़ करने के बाद अगर मैं इसको हाइड करना चाह रहा हूँ, क्योंकि आप देखते हो रिलीज़ मैंने सिर्फ एक ही मेंबर रिलीज़ किया है ताकि आपको समझ आ जाए। ये जो हमारा छोटा सा बबल आता है रिलीज़ वाला, ताकि हमको पता लग जाता है कि रिलीज़ है हमारा मेंबर, इसको हाइड करने के लिए, यानी रिलीज़ कमांड तो आपकी रहेगी बट ग्राफिकली वो हाइड हो जाएगा। तो उसके लिए आपको शिफ्ट आर प्रेस करना है। जैसे ही आप शिफ्ट आर प्रेस करोगे तो वो हाइड हो जाएगा। आप देख रहे हो मैं शिफ्ट आर प्रेस कर रहा हूँ तो वो हाइड हो रहा है और आर से ही वापस आ रहा है। तो शिफ्ट आर जो है वो हमारा रिलीज़ का कमांड है। मैं इसको रन कर देता हूँ ताकि हमें ज़्यादा शॉर्टकट सीखने को मिले, क्योंकि कुछ शॉर्टकट्स ऐसे हैं जो रन फाइल पे वर्क करेंगे। ये हमारा मॉडल रन हो चुका है।
उसके बाद मैं आपको शिफ्ट आई का बताता हूँ। शिफ्ट आई जब आप प्रेस करोगे तो आप देखोगे यहाँ पर आपकी जो कोऑर्डिनेट सिस्टम है, जो लोकल कोऑर्डिनेट सिस्टम है, वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। यानी कि एक्स डायरेक्शन आपकी कौन सी है, वाई डायरेक्शन कौन सी है, जेड डायरेक्शन कौन सी है, वो आपको यहाँ पर पता लग जाएगा। आप देखोगे एक्स डायरेक्शन और जेड डायरेक्शन, यानी staad pro की खुद की जो कोऑर्डिनेट सिस्टम है उसका आप उसको ओपन कर सकते हो, ठीक है। शिफ्ट आई से ही मैं इसको हाइड करूँगा। और एक चीज़ आपको और बताना था, वो मैं यहाँ पर आपको क्रिएट करके बताता हूँ। मैं एक प्लेट क्रिएट कर लेता हूँ। ये आप जानते हो प्लेट क्रिएट करने के लिए यहाँ पर टूल होता है हमारा, तो मैं इसको क्रिएट कर लेता हूँ प्लेट को। ये मैंने क्रिएट कर ली। अब इसके लिए कमांड होती है शिफ्ट टी, क्योंकि मैंने ऑलरेडी प्रेस किया हुआ था इसलिए यहाँ पर मुझे डायरेक्शन मिल रही थी इसकी। जैसे ही आप शिफ्ट टी प्रेस करोगे तो आपकी प्लेट की जो प्लेट है आपकी, उसकी आपकी डायरेक्शंस मिल जाएंगी। यानी कि वो प्लेट का Z किस साइड है, Y किस साइड है और X किस साइड है, क्योंकि प्लेट डिपेंड करती है आपके ऊपर कि आप किस साइड ये डायरेक्शंस रखना चाह रहे हो। अगर मैं इसी प्लेट को, अभी मैंने एंटी क्लॉकवाइज बनाई थी, क्योंकि मैं हमेशा यही सजेस्ट करता हूँ कि आप सभी प्लेट एंटी क्लॉकवाइज बनाइए। अगर मैं इसको क्लॉकवाइज बना देता हूँ तो इसकी जो डायरेक्शन है वो बिल्कुल अपोजिट हो जाएगी। अब आपने देखा Z मेरा किधर है, Z मेरा अभी ये आउटर साइड है और इसमें मेरा Z जो है इनर साइड चला गया। तो इसीलिए जब हम प्लेट से कोई स्ट्रक्चर बनाते हैं, जैसे कि अंडरग्राउंड यूजी टैंक हो गया या कोई भी ऐसी चीज़ जो प्लेट से हम बना रहे हैं, कंबाइंड फुटिंग में भी हमें प्लेट से कंबाइंड फुटिंग को मॉडल करना होता है, तो उसमें आपको प्लेट की डायरेक्शन देखना होता है, क्योंकि आपको मूवमेंट एक्स डायरेक्शन का मिल रहा है और जेड डायरेक्शन का मिल रहा है, पॉजिटिव और नेगेटिव, तो आपको कैसे पता लगेगा कि एक्स डायरेक्शन कौन सी है, जेड डायरेक्शन कौन सी है। यानी अगर मैं वाटर टैंक की वॉल की बात करता हूँ तो वॉल में वर्टिकल वाई है या वर्टिकल एक्स है, वो आपको कैसे पता लगेगा, क्योंकि आपने प्लेट किस साइड कैसे बनाई है वो आप ही के ऊपर डिपेंड करता है। तो आपको शिफ्ट टी जब आप प्रेस करोगे तो आपको प्लेट की डायरेक्शंस ओरिएंटेशंस मिल जाएगा, ठीक है। तो शिफ्ट टी एक ये टूल था, मैंने आपको बता दिया। उसके बाद शिफ्ट ओ जब आप प्रेस करोगे तो यहाँ पर जितने भी बीम्स और कॉलम्स हैं आपके, शिफ्ट ओ, तो बीम्स और कॉलम की आपको डायरेक्शन मिल जाएंगी। अभी तो मैंने प्लेट की आपको बताई थी शिफ्ट टी से, और ये हमारा शिफ्ट ओ है। शिफ्ट ओ से आपको जो आपका फ्रेम है वो शेल थी, यानी प्लेट्स जो है वो शेल में काउंट होती हैं और ये जो बीम और कॉलम है आपका फ्रेम में काउंट होता है। तो अगर आपको फ्रेम की डायरेक्शन देखनी है तो आपको शिफ्ट ओ प्रेस करना है। तो आप देखोगे क्योंकि ये बहुत ही बड़ा स्ट्रक्चर है तो मैं इसको सिर्फ एक ही फ्लोर में सेलेक्ट कर लेता हूँ, जिससे आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाए डायरेक्शंस।
इस तरह आपको सभी बीम की डायरेक्शंस मिल जाएंगी। एक्स डायरेक्शन कौन सी है, वाई कौन सी है, जेड कौन सी है, आप इजीली देख सकते हैं। शिफ्ट आई जब आप प्रेस करोगे तो आपको लोकली एक जगह दिखाता है सिर्फ, ठीक है, शिफ्ट आई से। बट आप शिफ्ट ओ प्रेस करोगे तो आपको आ, सभी बीम की यहाँ पर, सभी कॉलम की आपको यहाँ पर डायरेक्शन देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो मैं इसको भी हाइड कर देता हूँ शिफ्ट ओ से ही, शिफ्ट ओ से ही मैंने स्टार्ट किया था। अब मैं आपको नेक्स्ट टूल बताता हूँ। शिफ्ट ए तो आप जानते हो सभी, जैसे आप शिफ्ट ए करोगे तो सभी सिलेक्ट हो जाएगा, आपका जो भी आ, आपका स्ट्रक्चर है वो सिलेक्ट हो जाएगा शिफ्ट ए से, ठीक है। शिफ्ट एस जब आप प्रेस करोगे तो आप उसको अपने स्ट्रक्चर को सेव कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से भी हम सेव करते हैं, मेन्यू बार में जाके यहाँ पे सेव करते हैं, बट शिफ्ट एस भी कमांड होती है, उससे आप सेव कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपका आ, मैं इन प्लेट्स को जो है, क्योंकि प्लेट्स का मेरा वर्क हो गया तो मैं इनको डिलीट करता हूँ, ठीक है। अब मेरा नेक्स्ट है शिफ्ट एस। जैसे ही मैंने शिफ्ट एस किया, आप देख रहे हो जो सपोर्ट्स हैं हमारी, वो सपोर्ट्स हाइड हो जाती हैं। अगर आपका मॉडल बहुत ही कंजस्टेड है, सपोर्ट्स पास पास हैं, आपको कुछ वर्क करना है तो आप उसको फ़िलहाल हाइड कर सकते हो और शिफ्ट एस से फिर वापस ला सकते हो। ये शिफ्ट एस है, ठीक है। और उसके बाद मैं नेक्स्ट करता हूँ, ये मेरा प्रॉपर्टी के लिए शिफ्ट जे है। कभी-कभी क्या होता है कि आप वर्क कर रहे होते हैं अचानक से और जैसे ही आप मॉडलिंग में आते हैं तो आपको आ, कुछ ऐसा देखने को मिलता है, यानी कि जो प्रॉपर्टी के नेम है वो यहाँ पर आ, साथ में उसके आ जाते हैं, वो वापस नहीं जाते, ठीक है। तो आप उस ऐसे में आपको काम करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में आप क्या करोगे, शिफ्ट जे प्रेस करोगे टू टाइम्स तो आपका ये चला जाएगा। बट अभी मैं इसको लेकर आया हूँ क्योंकि मुझे आपको समझाना था। शिफ्ट जे से ही आप देख सकते हो कि आपका जो भी बीम, क्योंकि हम यहाँ पर प्रॉपर्टी में जाएंगे तो आप देखोगे प्रॉपर्टी के नेम होते हैं वन टू थ्री फोर फाइव। इसी तरह जब आप शिफ्ट जे प्रेस करोगे तो यहाँ पर आर वन, कहीं पर आर सिक्स, तो ये वही आपको डिफाइन कर रहा है कि आर सिक्स में जो भी साइज़ दिया गया होगा इस बीम का साइज़ वो है। तो इस तरह से आप शिफ्ट जे से इसको चेक कर सकते हो प्रॉपर्टी को। शिफ्ट के जब आप करोगे तो आप देखोगे यहाँ पर जितने भी आपके नोड्स हैं वो शो हो जाएंगे आपको। शिफ्ट के से आप नोड्स शो कर सकते हो और शिफ्ट के से ही वो नोड आपके वापस चले जाएंगे, जैसा आप डिस्प्ले पे देख रहे हो। ये है शिफ्ट के कमांड। उसके बाद नेक्स्ट है हमारी शिफ्ट एक्स, शिफ्ट एक्स में क्या होता है दोस्तों, जो भी आपका बीम का साइज़ है या कॉलम का साइज़ है वो आपका यहाँ पर शो हो जाता है। आप देख रहे हो यहाँ पर rectangular 600 by 300, rectangular 450 by 230। तो जिस बीम का, जिस कॉलम का अगर आप वर्टिकली देखोगे तो कॉलम का भी यहाँ पर 230 बाई 600, वो सारे बीम आप यहाँ पर शो हो जाते हैं, आप देख सकते हो। मैं किसी एक फ्लोर का भी दिखा सकता हूँ आपको, इस तरह से आप देख सकते हो डिटेल में कि मेरा कौन से बीम पे कौन सा साइज़ है। कभी-कभी होता है कि एक ही फ्लोर पे हम 3-4 तरह के साइज़ देते हैं और बाद में हमें खुद ही देखना होता है, तो आप इस तरह से देख सकते हो इनको साइज़ को शिफ्ट एक्स से। और उसके बाद नेक्स्ट अगर आप देखोगे शिफ्ट बी आप प्रेस करते हो तो जितने भी बीम्स हैं और कॉलम हैं उन सभी के नाम, नंबर्स वो आपको शो हो जाते हैं। यानी कि हर एक बीम का एक नंबर होता है उसकी पहचान के लिए। तो आपको शिफ्ट बी जब आप प्रेस करोगे तो उस नंबर को आप ऑन कर सकते हो। कभी-कभी क्या होता है या हमको रिजल्ट देखना होता है आउटपुट फाइल में, तो उस आउटपुट फाइल में जाने के लिए हमको वो नंबर सर्च करना होता है उस बीम का या उस कॉलम का जिसका रिजल्ट आपको देखना है, तो तब आपका वो काम आता है। तो शिफ्ट बी से इसको नंबर को आप ऑन या ऑफ कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है, नंबर्स के बाद आपका नेक्स्ट आता है शिफ्ट एम। एन के बाद एम आता है। एम में आप क्या करते हो, एम में जितना भी आपकी ग्रेड है, आपकी मिक्स ग्रेड, वो आपका यहाँ पर शो होती है। आप देख रहे हो एम ट्वेंटी यहाँ पर शो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो मटेरियल है, शिफ्ट एम से आप मटेरियल देख सकते हो, मटेरियल को शो करा सकते हो, ठीक है। तो मैं इसे शिफ्ट एम से ही इसको हटा देता हूँ।
शिफ्ट वाई प्रेस करने पर मैं आपको दिखाता हूँ, शिफ्ट और वाई, मैंने एक साथ शिफ्ट वाई प्रेस किया तो क्या हुआ, आपने देखा कि जो लोड का पैटर्न है, यील्ड लाइन थ्योरी अगर आपने पढ़ा होगा, यील्ड लाइन थ्योरी क्या होती है, जो लोड का पैटर्न आता है किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में जब हम फ्लोर लोड अप्लाई करते हैं तो उसका जो पैटर्न मिड में आता है वो यहाँ से हाइड हो जाता है। तो आपका मॉडल थोड़ा सा लाइट हो जाता है। अगर आप उस पर वर्क कर रहे हैं कहीं पर और लोड अप्लाई करने के बाद आप वर्क कर रहे हो तो आपका मॉडल काफ़ी लाइट हो जाएगा। और दूसरा फ्रेंड्स, अगर आपको इसे फिर से वापस लाना है तो आप फिर से शिफ्ट वाई प्रेस करेंगे तो ये वापस भी आ जाएगा। आप ध्यान से देखिए, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। शिफ्ट वाई प्रेस किया तो ये हाइड हो गया और शिफ्ट वाई प्रेस किया तो फिर से वापस आ गया। तो आप कोई भी लोड अगर आपका होगा किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर जिसकी यूनिट होगी, चाहे वो डेड लोड में हो चाहे वो लाइव लोड में हो, ठीक है, तो उसको आप इस तरह से हाइड कर सकते हैं।
शिफ्ट वाई प्रेस किया आपने, हाइड हो गया। आप देखिए कितना लाइट मॉडल हो गया, आपको सारे ही लोड इजीली यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, सब शो हो रहे हैं, ठीक है। आपको सारे ही फ्लोर वाइज आपको लोड शो, शो हो रहा है कि कोई फ्लोर पे लोड आपका मिस तो नहीं हुआ है, ठीक है। तो आप इसको शिफ्ट वाई प्रेस करके इजीली देख सकते हैं। अब देखिए, अब मैंने शिफ्ट वाई प्रेस कर दिया तो लोड शो हो गया मुझे, बट अब मैं ठीक से चेक नहीं कर पा रहा हूँ। तो इसको सिर्फ चेक करने के लिए या आपको लोडिंग अप्लाई करने के बाद कहीं पर वर्किंग करनी है तो उसके लिए आप इस शॉर्टकट की को यूज़ कर सकते हैं।
एक दो कमांड और हैं, वो मैं एक बार प्लेट बना के आपको फिर से दिखाता हूँ, क्योंकि एक प्लेट की कमांड है। शिफ्ट पी जब मैं करूँगा तो जो प्लेट है मेरी, जैसे मैंने नोड का नंबर आया, मेरा बीम का नंबर आया, ठीक है, शिफ्ट एन से मेरे नोड नंबर आ गए थे, आपने देखा, शिफ्ट एन प्रेस किया तो नोड नंबर आ गए, और शिफ्ट बी प्रेस किया तो बीम नंबर आ रहे हैं, है ना। तो नोड नंबर शिफ्ट एन से, बीम नंबर शिफ्ट बी से, और प्लेट नंबर जो है वो शिफ्ट पी से आएगा। तो आप यहाँ पर देख रहे हो एक प्लेट हमारी बनी हुई है, प्लेट कर्सर से ही हम प्लेट को सिलेक्ट कर पाते हैं। तो शिफ्ट पी जब मैं प्रेस कर रहा हूँ तो वो नंबर जा रहा है और शिफ्ट पी प्रेस से ही वो वापस आ रहा है। तो प्लेट्स के नंबर आपको देखने के लिए शिफ्ट पी प्रेस करना है, ठीक है। तो ये आपका प्लेट का भी हो गया। एक बार मैं मॉडल को रन कर लेता हूँ क्योंकि ये मॉडल रन नहीं है, सॉरी, इसमें मॉडल में क्योंकि हमने इसमें ज्योमेट्री अपनी तरफ से ऐड कर दी है तो इसमें हमको एरर मिल रही है। इसको हम इग्नोर करते हैं एरर को और आगे बढ़ते हैं। अब उसके बाद शिफ्ट आई से मैं इसको हटा देता हूँ। जो आप देख रहे हो यहाँ पर मैंने पहले ही कमांड ली हुई थी तो इसको शिफ्ट आई से मैंने हटा दिया है। अब मैं आपको कुछ कमांड कंट्रोल की बताता हूँ कि कंट्रोल के साथ जो आप कीबोर्ड के बटन हैं वो प्रेस करेंगे तो आप कौन-कौन से शॉर्टकट्स को यूज़ कर सकते हैं। शिफ्ट पी जब आप प्रेस करोगे तो आप यहाँ से प्रिंट वाली कमांड में पहुँच जाओगे। शिफ्ट ओ जब आप प्रेस करोगे तो आप यहाँ से किसी भी ऑलरेडी सेव्ड प्रोजेक्ट को आप ओपन कर सकते हो डायरेक्टली अपने स्टड में। शिफ्ट ए प्रेस करोगे तो सॉरी कंट्रोल ए प्रेस करोगे तो आप सिलेक्ट कर लोगे अपने कंप्लीट स्ट्रक्चर को, और कंट्रोल एस से आप इसको सेव कर लोगे। तो मैं सेव नहीं करना चाह रहा हूँ क्योंकि वो फिर जो रन है मेरा वो चला जाएगा। उसी इसी तरह आपको कंट्रोल के साथ जब आप जी प्रेस करोगे तो यहाँ पर ग्रुप हम Staad Pro में बनाते हैं। जैसे कि किसी बीम का ग्रुप बनाना है, किसी फ्लोर वाइज आपको ग्रुप बनाना है, एक फ्लोर पे आपको ग्रुप लोड लगाना है तो आप यहाँ पर फ्लोर नेम दे दोगे। जैसे फर्स्ट फ्लोर पे मुझे लगाना है तो मैं F I R S T first floor, आपको स्पेस के साथ नहीं लिखना होता है यहाँ पर, विदाउट स्पेस लिखना होता है। और फ्लोर क्योंकि हमारे यहाँ पर प्लेट तो है नहीं, क्या है, फ्लोर है, तो फ्लोर को सिलेक्ट किया मैंने, ओके किया और एसोसिएट कर दिया उसको। अब मैं इसको फ्लोर से ही मैं सर्च कर सकता हूँ। फिर से मैं कंट्रोल जी प्रेस करूँगा और यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा और मैं हाईलाइट करूँगा तो मैंने कंप्लीट स्ट्रक्चर को यहाँ पर अभी सिलेक्ट किया था, लेकिन अब मैं किसी एक फ्लोर को इसको असाइन कराऊंगा। तो मैंने एक फ्लोर सिलेक्ट किया और इसको एसोसिएट कर दिया। अब मैं चेक करूँगा फिर से, अब मैं यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा, हाईलाइट करूँगा, सिलेक्ट करूँगा, हाईलाइट करूँगा, तो जो फ्लोर का ग्रुप बनाया है मैंने सिर्फ वही ग्रुप शो होगा मुझे, सिर्फ वही मेंबर्स हाईलाइट होंगे। अगर आप चाहें तो कॉलम्स का बना सकते हैं। आपके केस में कॉलम, अगर आपके 10 कॉलम हैं, 10 में से 3 कॉलम के साइज़ अलग हैं, 3 के अलग हैं, 4 के अलग हैं, तो आप प्रॉपर्टी वाइज आप ग्रुप बना सकते हो अपने काम को आसान बनाने के लिए। तो ये कंट्रोल के साथ वर्क करती है कमांड, शिफ्ट के साथ नहीं करती। कंट्रोल जी जब आप प्रेस करोगे तभी ये कमांड आपकी वर्क करेगी। तो इस तरह आप कंट्रोल जी कमांड को यूज़ कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ कि इसमें नेक्स्ट वाली कंट्रोल के साथ में कौन सी कमांड है। शिफ्ट एन में तो आप जानते हो कि यहाँ पर आपको सेव के लिए बोलता है। शिफ्ट एन जैसे आप प्रेस करोगे तो यहाँ पर सेविंग के लिए आपको बोलेगा। उसके बाद अब कुछ कमांड यहाँ पर कंट्रोल की आपकी एंड हो जाती है। आप यहाँ पर कंट्रोल के साथ नंबरिंग की अगर आप करना बाद में बात करता हूँ, शिफ्ट 1 की बात करता हूँ, तो आप देखोगे आपका कुछ साइज़ जो है वो आपको यहाँ पर यानी रेंडर व्यू आपका मोटा मोटा यहाँ पर शो होने लगता है। ठीक है, जो आपका टू डी है वो भी अंदर आपका शो हो रहा है, वो वाला बीम भी शो हो रहा है, बट ये आपका रेंडर व्यू कुछ शो होता है। इसी तरह आप कंट्रोल 2 प्रेस करोगे तो आपका ये डार्क में शो होता है। ठीक है, कंट्रोल 2 के साथ आपका ये डार्क में शो होता है। तो आपने अगर गलत बाय मिस्टेक प्रॉपर्टी लगा भी दी, कभी-कभी होता है कि हम point two thirty by four hundred का अगर हम कॉलम बनाना चाह रहे हैं, एम एम की अगर मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो हमने पॉइंट लगाना भूल गए तो प्रॉपर्टी गलत हो जाती है। तो आप रेंडर व्यू में इजीली देख सकते हो, पहचान सकते हो अपनी गलती को। मैं हमेशा यही कहता हूँ, जब भी आप मॉडलिंग कर रहे हो आप एक बार रेंडर करके ज़रूर देखो, इससे आपकी कोई मिस्टेक होगी तो आपको समझ आ जाएगा। तो शिफ्ट 2 करके इस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह शिफ्ट टी भी सेम प्रोसेस है, यानी शिफ्ट 2 और शिफ्ट टी जो है, सॉरी कंट्रोल 2 और कंट्रोल टी, टी, क्योंकि ये जो रेंडर व्यू है कंट्रोल के साथ वर्क कर रहा है। तो 1 में आपको मैंने ये बताया था, 2 और 3 में आपका ये है। इसी तरह जब 4 प्रेस करोगे तो आपका फाइनली रेंडर व्यू आ जाएगा। देखिए यहाँ पर हमने एक प्लेट भी बनाई थी तो वो भी हमारे यहाँ पर शो हो गई है। यानी कि जो हम इस टूल की मदद से, ये जो टूल है थ्री डी रेंडर व्यू, उससे हम देखते हैं, वो रेंडर व्यू आप यहाँ कंट्रोल 4 से यहाँ पर आप जनरेट कर सकते हो। तो एकदम कितना फास्ट है, आपने एकदम प्रेस किया और हो गया। तो अगर आपका हाथ सेट है कीबोर्ड पे तो आप उसको कर सकते हो इजीली, और नहीं है तो आप नहीं कर पाओगे। इसी तरह जैसे ही मैंने ये आपको 1 2 3 और 4 आपको बताया, इसको हाइड करने के लिए, यानी अब तो आपने कर लिया, वापस से आपको ज्योमेट्री नॉर्मल में जाना है तो आपको कंट्रोल 0 प्रेस करना है, तो आप फिर से वापस आप जो है वो मॉडलिंग में चले जाएंगे, जो आपकी मॉडलिंग है। ठीक है, ये चीज़ हो गई आपकी। अब एक चीज़ आती है आपकी आ, अब बात आती है आपकी ऑल्ट के साथ। ए एल टी जो आपका बटन होता है कीबोर्ड पे, ऑल्ट वन प्रेस करोगे आप तो आपका ये व्यू आपको शो होते हैं, ठीक है। टू प्रेस किया तो दूस-, दूसरा वो व्यू शो हुआ आपका, थ्री प्रेस किया तो टॉप व्यू आपका शो हो गया। तो ये वन टू थ्री ये अलग-अलग व्यू आपको फोर्थ में आपका आइसोमेट्रिक व्यू आ गया। यानी जो टूल्स हम यहाँ यूज़ करते हैं ये सारे टूल्स आपको, अ, यहाँ पर इजीली आप कर सकते हो अगर आपका हाथ सेट है यहाँ पर कीबोर्ड पर। ऑल्ट के साथ वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये सारे व्यूज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो ये आपके कुछ, अ, ऑल्ट के साथ टूल्स थे, तो वो मैंने आपको यहाँ पर बताए। अब इसी तरह आप क्या करोगे, अ, जो आप मेन्यू बार देख रहे हो, जैसे कि फाइल, फाइल के लिए आपको ऑल्ट एफ प्रेस करना है तो आप फाइल में चले जाओगे। उसके बाद सेकंड ऑप्शन है आपका एडिट, यानी ई से स्टार्ट है, तो ऑल्ट के बाद ई प्रेस करना है, यानी ऑल्ट के साथ साथ ई प्रेस करना है तो आप एडिट कमांड में चले जाओगे। इसी तरह थर्ड कौन सा है आपका टूल, ऑल्ट के साथ टी प्रेस करोगे तो टूल में चले जाओगे आप। देख रहे हो आप कितना आसान है, आपको वहाँ नहीं जाना माउस लेकर और उसके बाद सिलेक्ट करके सिलेक्ट नहीं करना, डायरेक्ट आपको ऑल्ट के साथ बटन प्रेस करना है, ठीक है। अब ज्योमेट्री जी से स्टार्ट है, ऑल्ट जी मैंने प्रेस किया, मैं ज्योमेट्री में चला गया। कमांड सी से स्टार्ट है, ऑल्ट सी। इसी तरह एनालिसिस ए से है, ऑल्ट ए। मोड एम से है, alt M. Bentley cloud service B से है, ऑल्ट बी। विंडोज़ डब्ल्यू से है, ऑल्ट डब्ल्यू। और हेल्प एच से है, ऑल्ट एच। <laughs> तो ये आप मेन्यू बार में भी यहाँ पर शॉर्टकट में, जैसे मैं ये बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से जैसे हमें एक फ्लोर सेलेक्ट करना है तो मैं राइट क्लिक करके न्यू व्यू नहीं करता, मैं, मैंने सिलेक्ट किया, ऑल्ट किया, ऑल्ट, ऑल्ट सेलेक्ट करने के बाद वी प्रेस कर लेता हूँ, तो मैं सीधा यहाँ पे पहुँच जाता हूँ और यहाँ से माउस ले आता हूँ और सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मैंने स्लो मोशन में आपको करके दिखाया, अगर मैं फास्ट करता हूँ तो मैं काफ़ी तेज़ कर पाता हूँ। मैंने सेलेक्ट किया, मैंने ये किया, यहाँ गया और सिलेक्ट कर लिया। ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पर सिलेक्ट किया आपने पहले फ्लोर, फिर राइट क्लिक किया, न्यू व्यू किया और उसके बाद फिर ओके किया, तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो ये कुछ शॉर्टकट्स हैं जो आप के काम को आसान बनाते हैं। अगर आप यूज़ करना चाह रहे हैं तो कर सकते हैं। मैंने आपको बता दिए हैं जो शॉर्टकट्स मुझे पता थे वो आपको बताना ज़रूरी थे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। अगर आप किसी एक स्पेशल टॉपिक पे वीडियो बनवाना चाहते हैं तो हमें बताइए कमेंट बॉक्स में कि आप आने वाली वीडियोस किन किन टॉपिक पर चाहते हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर किया कीजिए, और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। हम Structural Design Engineering से रिलेटेड सभी टॉपिक पे वीडियो अपने चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी और नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Good bye, take care.